अभी हम समस्तीपुर जिले के कल्याणपुर प्रखंड के जनता चौक पर मौजूद है। यहाँ के एक महिला किसान है जिन्होंने आत्मनिर्भर बनकर मशरूम की उत्पादन शुरू कर दी है। हालांकि यहाँ पर जो आप प्लांट देख रहे हैं ये वही प्लांट है जो महिला किसान तैयार किए हैं और इसके अंदर में है बटन मशरूम की जो फसल तैयारी शुरू कर दी है। आइए हम दिखाते हैं इसके अंदर किस तरीके से इन्होंने बटन मशरूम का जो फसल उत्पादन शुरू कर दिए हैं। आप देख सकते हैं ये बेड है जिसमें मशरूम उत्पाद के बारे में आपने कहीं सुना होगा और देखा होगा, लेकिन यही बेड है जो मशरूम उत्पादन के लिए ये बेड बनाए गए हैं। ये दो पार्ट में जो है बेड बनाए गए हैं। यहाँ पर अगर बेड की बात करें तो कुल चार बेड बनाए गए हैं जिस पर काफ़ी संख्या में मशरूम के उत्पादन हो सके। यहाँ पर आप देख सकते हैं जो मशरूम है इसको बटन मशरूम के नाम से ये जानते हैं। यही मशरूम है जो इस पर जो अभी थोड़ा सा कम दिख रहा है, लेकिन किसान का बताना है जो एक से दो दिन में यहाँ पर पूरी तरह से मशरूम जो है काफ़ी संख्या में निकल निकलेगा। और आइए हम जानते हैं यहाँ के जो महिला किसान हैं उनसे जो आखिर किस तरीके से ये फसल करते हैं। और अभी यहाँ पर किसान हैं जिनसे बातचीत करेंगे जो मशरूम की जो फसल किए हैं, कहाँ से प्रेरणा मिली और क्या लागत आया है। क्या नाम हुआ आपका?
हेमलता देवी।
अच्छा, ये मशरूम उत्पादन आप शुरू किए हैं, क्या कहेंगे इस पर?
जी। पूसा यूनिवर्सिटी हम गए घूमने, वहाँ देखे, हमको अच्छा लगा।
हम्म,
इसके बाद वहीं से सलाह लिए, उसके बाद अपना यहाँ हम तैयार किए।
अच्छा।
गेहूँ का भूसा का उसमें डीएपी, पोटास, यूरिया सब दे करके इसको बनाया जाता है। एक महीना तैयार होने में लगता है। उसके बाद इसका बेड बनता है।
हम्म।
बेड बनाने के बाद इस पर डाल करके पूसा यूनिवर्सिटी से बीज लेते हैं, उस पर बोते हैं। उसी
अच्छा, ये फसल तैयार करने में और पहले बेड ये तैयार होता है या फिर कैसे क्या करते हैं?
पहले इसका भूस तैयार होता है।
अच्छा, भूसा तैयार होता है।
जी।
उसको तैयार होने में कितना टाइम लगता होगा?
एक महीना।
एक महीना। उसके बाद फिर क्या करते हैं?
उसके बाद इसका प्लांट तैयार करते हैं।
अच्छा, प्लांट, उसके बाद फिर?
उसके बाद इस प्लांट तैयार होने के बाद इस पर उठा के इस पर लाया जाता है।
हम्म।
पूरा फिनिशिंग होने के बाद इस पर बीज डाला जाता है।
हम्म।
उसके बाद तैयार होना ये स्टार्टिंग हो जाता है। एक महीने के बाद आ जाता है।
हम्म। प्लांट तैयार होने में कितना टाइम लगता होगा?
एक महीना।
एक महीना।
जी।
अच्छा, और फसल तैयार होने में?
फसल तैयार होने में भी बीस दिन लगता है फसल उगने में।
अच्छा, प्लांटेशन के बाद बीस दिन टाइम लगता है फसल तैयार होने।
जी। जी।
अच्छा, ये एक बार जब फसल लगाते होंगे तो आ, कितना दिन तक ये फसल रहता है?
जी। तीन से चार महीने।
तीन से चार महीना। अच्छा, और ये फसल में लागत की बात करें तो कितना लागत लगता है बीज से लेकर के और प्लांटेशन के?
एक से डेढ़ लाख।
अच्छा, एक से डेढ़ लाख।
जी।
अच्छा, बीज कैसे मिलता है, कैसे केजी मिलता है?
बीज मिलता है सौ रुपये के जी।
अच्छा, सौ रुपये के जी मिलता है।
जी।
अच्छा, ये जो प्लांटेशन आप बनाए हैं चार बेड का, और इसमें टोटल जो है चार बेड है, इसमें दो खाने में आप बेड बनाए हैं, तो ये पूरा बेड में कितना बीज लगा होगा?
जी। जी। ये एक एक बेड पर लगता है सात किलो।
अच्छा, एक बेड पे सात के जी लगता है।
जी।
अच्छा, और इसमें मुनाफा की अगर बात करें तो मुनाफा कितना होता है?
मुनाफा अच्छा है।
अच्छा, ये तैयार जो होता है तो ये फसल कितने दिन पे आप काटते होंगे?
पर डे कटता है रोज़ाना।
रोज़ कटता है।
जी।
अच्छा, रोज़ मतलब तीन से चार महीना तक कटते रहेगा।
जी जी।
अच्छा, पर डे अगर कितना केजी निकलता होगा फसल इससे?
50 के जी।
पचास के जी। और इसका आ, कैसे मतलब बिकता कैसे है ये?
इसका मार्केटिंग पूसा यूनिवर्सिटी भी पहुंचाते हैं, उसके बाद यहाँ भी मार्केट में भी बिकता है, यहाँ से भी ले जाता है जाके गांव घर में भी बिक्री होता है।
अच्छा। अच्छा, हम्म। कैसे केजी मिल ये बिकता है?
दो सौ का के जी।
दो सौ का केजी।
जी।
जो शुरू किए तो आप अकेले ये खेती शुरू करते हैं या फिर इसके पीछे और भी कोई लोग सहयोग करते हैं?
मेरे पति का इसमें सहयोग है।
अच्छा, वो भी सहयोग करते हैं।
जी।
क्या नाम हुआ उनका?
बिरजू सिंह कल्याणपुर।
अच्छा, आपका क्या नाम हुआ?
हेमलता देवी।
अच्छा, ये कब से ये खेती कर रहे हैं?
दो महीना पहले से स्टार्टिंग किए हैं।
अच्छा, पहली बार आप स्टार्ट किए हैं।
जी, पहली बार किए हैं।
अच्छा, कैसा कैसा लग रहा है, फसल कैसा है?
बहुत अच्छा।
बहुत अच्छा फसल है।
जी।
अभी हम महिला किसान हेमलता से बात की, उन्होंने बताया कि जो मशरूम की फसल जो है इन्होंने पहली बार शुरू की है और फसल भी अच्छी खासी हो रही है। पर डे यहाँ पर उत्पादन की बात करें तो करीब 50 के जी प्रतिदिन निकलता है। वहीं मार्केटिंग प्राइस इसका जो है करीब दो सौ रुपये प्रति किलो की दर से मार्केट में बिकता है। अगर बात करें तो महीने के यहाँ पर आ, ये तीन लाख रुपए महीने कमा रहे हैं। अन्य किसान को भी इनसे सीखना चाहिए और इसी प्रकार से खेती करना चाहिए जो आखिर लागत के साथ साथ बेहतर मुनाफा भी कमा रहे हैं। रितेश कुमार, News18 samastipur.